नमस्कार, आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं आचार्य पंकज शास्त्री आपका अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। उपस्थित हूं मेष राशि का मासिक राशिफल मई सन 2021 को लेकर के क्या विशेष रहेगा मेष राशि के जातकों का, यह मई के माह में कैसे ग्रह गोचर व्यवस्था बनेगी, कौन से शुभ योग बनने वाले हैं और कहां आपको सतर्क सावधान रहना चाहिए, इन तमाम बातों पर हम चर्चा करेंगे। साथ ही बात करेंगे कौन सी तिथियां मेष राशि के जातकों के लिए शुभ रहने वाली हैं मई के माह में और कौन सी तिथियां आपको सतर्क सावधान जिनमें रहना होगा, कौन सी ऐसी तिथियां होंगी। तो आइए प्रारंभ करते हैं। मैं यह राशिफल प्रारंभ करूं उससे पूर्व मैं आपको यह बता दूं कि यह राशिफल चंद्र कुंडली पर आधारित है, अर्थात इसको आप लग्न कुंडली से न जोड़ें। तो आइए प्रारंभ करते हैं और सर्वप्रथम एक दृष्टि डालते हैं मेष राशि के जातकों के ग्रह गोचर व्यवस्था पर। तो मेष राशि का स्वामी जो कि मंगल है वह मिथुन राशिगत आपके लिए पराक्रम स्थान तृतीय स्थान पर स्थित है। राहु, शुक्र और बुध तीन ग्रहों की युति आपके लिए वृषभ राशिगत द्वितीय भाव धन भाव में बनी हुई है। सूर्य और सूर्य की स्थिति मेष राशिगत आपके लिए लग्न में बनी हुई है। शनि मकर राशिस्थ दसम स्थान पर है, जिसको हम कर्म स्थान कहते हैं। देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में लाभ स्थान पर स्थित है और केतु वृश्चिक राशिस्थ अष्टम स्थान पर स्थित है। एक दृष्टि तो यह बनेगी, एक और आपके लिए ग्रह गोचर व्यवस्था बनेगी। सूर्य 14 मई को राशि परिवर्तन करेंगे और राशि परिवर्तन कर यह भी वृषभ राशि में आ जाएंगे। सूर्य शुक्र बुध और राहु के साथ युति बनाएंगे। यहाँ पर राहु और सूर्य का ग्रहण योग बनेगा। बुध 26 तारीख को राशि परिवर्तन करेंगे और 26 तारीख को राशि परिवर्तन कर मिथुन राशि में आ जाएंगे। मंगल और बुध का योग बनेगा। पराक्रम स्थान पर शुक्र भी राशि परिवर्तन करेंगे 28 मई को और 28 मई को शुक्र भी मंगल के साथ आ जाएंगे। मंगल, बुध और शुक्र का शुक्र की युति बनेगी और यह पराक्रम स्थान पर तीन ग्रह आपके होंगे। संपूर्ण माह में मतलब 14 मई से लेकर के अगले 14 से 15 जून तक आपके लिए सूर्य और राहु का ग्रहण योग बना हुआ है द्वितीय भाव में। तो यह तो ग्रह गोचर व्यवस्था मेष राशि के जातकों के। अब इस राशि इस ग्रह गोचर व्यवस्था के बीच सर्वप्रथम इस राशि के जातकों के स्वास्थ्य पर एक दृष्टि डालते हैं। तो स्वास्थ्य के लिहाज से देखा जाए तो विशेष रूप से सतर्क सावधान आपको रहना होगा मेष राशि के जातकों को। आपके लिए अष्टम स्थान में केतु स्थित है और राहु द्वितीय भाव में स्थित है, जो कि सप्तम दृष्टि से पूर्णतः अष्टम स्थान को देख रहा है। वहीं शुक्र बुध भी स्थित है, वहीं पर सूर्य भी 14 मई के पश्चात स्थित हो जाएंगे। निश्चित रूप से मेष राशि के जातकों के लिए संपूर्ण मई के माह में विशेष रूप से सतर्क सावधान आपको रहना चाहिए। आपको ज्वर यानी बुखार से संबंधित समस्याएं, पेट से संबंधित समस्याएं, त्वचा से संबंधित समस्याएं देखने को मिल सकते हैं। जो जातक वाहन इत्यादि चलाते हैं उनको भी विशेष रूप से सतर्क सावधान होकर के चलना चाहिए। मशीनरी भारी भरकम कार्य करते हैं, मशीनरी कार्य करते हैं तो भी आपको सतर्क सावधान होकर के चलना चाहिए। चोट चपेट इत्यादि भी अचानक से बाधा आप जो प्रकट हो, ऐसी स्थिति आपके लिए बनते हुए नजर आ रही है इस मई के माह में। बात करें मेष राशि के जातकों के कार्य क्षेत्र की, तो कार्य क्षेत्र के स्वामी शनिदेव बनते हैं, जो कि कार्य क्षेत्र में स्थित हैं, तो निश्चित रूप से बहुत परिश्रम आपको करना पड़ेगा, किंचित लाभ भी आपको मिलेगा, लेकिन परिश्रम अत्यधिक आपको करना पड़ सकता है इस मई के माह में। और अत्यधिक परिश्रम के कारण आप मन से, मानसिक रूप से व शरीर से दोनों से थकावट महसूस करेंगे, सुस्त सा आप महसूस करेंगे, जो कि आपके कार्य क्षेत्र में ढिलाई हो सकती है। आप कार्य क्षेत्र में आलस दिखाने का कार्य आप मई के माह में करने वाले हैं, अर्थात विलंब करने वाले हैं, टालने वाली स्थिति आपके अंदर होगी, जो कि आपको कार्य क्षेत्र में काफी हानि पहुंचा सकती है। निश्चित रूप से आपको इस आदत को छोड़ना होगा। अपने कार्य क्षेत्र पर निरंतर आपको प्रयास करना चाहिए, आपको सफलता अवश्य मिलेगी। आप जो भी डेली रूटीन करते हैं, जो आपको स्मरण शक्ति नहीं होती है, आपको याद नहीं होता, जो भी कार्य भुलक्कड़ स्थिति जैसी बनी हुई है, उसके लिए आपको अपना डेली रूटीन एक कागज पर लिखना चाहिए और उसी के अनुसार कार्य करना चाहिए। निश्चित रूप से आप अच्छी सफलता प्राप्त कर सकते हैं। पराक्रम स्थान पर मंगल स्थित है और शुक्र बुध भी वहां पर आएंगे। निश्चित ही पराक्रम आपका अच्छा रहेगा, लेकिन आलस से बचे और कार्य को शीघ्रता से करने के लिए उत्साहित होना चाहिए आपको इस सब मई के माह में, तभी आपके कार्य बनेंगे। बात आय की करेंगे तो आय के स्वामी भी आपके लिए शनिदेव बनते हैं और वहां पर देवगुरु बृहस्पति स्थित है, तो निश्चित ही आपके लिए अच्छी स्थिति आय की बनी हुई है। लेकिन साथ ही आपका व्यय भी अत्यधिक हो सकता है। व्यय का स्वामी वैसे आय में है तो निश्चित रूप से आय अच्छी रहेगी, लेकिन व्यय भी अत्यधिक हो सकता है, तो व्यय पर भी आपको विशेष रूप से ध्यान देना होगा। धर्म कर्म इत्यादि के क्षेत्र पर आप पैसा खर्च कर सकते हैं। अब बात करें आपके उन तिथियों की जिन तिथियों में आपको विशेष सतर्क सावधान रहना चाहिए, लेकिन उससे पूर्व देखते हैं शुभ तिथियां। तो मित्रों, यह जो तिथियां हैं यह चंद्रमा के द्वारा ही गणित किया जाता है और चंद्रमा जब भी शुभ स्थानों पर होता है तो चंद्रमा हमें शुभ लाभ उसका देता है। वही चंद्रमा जब क्रूर ग्रहों के साथ होता है, छह आठ बारह भाव में होता है, तो कहीं ना कहीं हमें नकारात्मकता देने का कार्य करता है और फलस्वरूप एक माह के भीतर छह से आठ ऐसी तिथियां अवश्य होती हैं जो हमें मानसिक रूप से कमजोर करते हैं, शारीरिक रूप से कमजोर करते हैं। तो कौन सी वह तिथियां ये हम बताएंगे, लेकिन उससे पूर्व बताएंगे आप शुभ तिथियां। तो तारीख एक, दो, पाँच, छह, सत्रह, अठारह, बीस, इक्कीस, सत्ताईस और अट्ठाईस मई मेष राशि के जातकों के लिए विशेष तिथियां हैं। इन तिथियों में आप अच्छा लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो वहीं सात, आठ, बारह, तेरह, बाईस, तेईस, पच्चीस और छब्बीस मई को आपको विशेष रूप से सतर्क सावधान रहने की आवश्यकता पड़ सकती है। तो आपका जीवन मंगलमय हो, यही हम मंगल कामनाएं करते हैं। नमस्कार। जानकारी अच्छी लगे तो इसको शेयर अवश्य करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही इस संपूर्ण मई के माह में मेष राशि के जातकों को विशेष रूप से सूर्य आराधना तो करनी ही चाहिए, लेकिन शनिदेव की भी आपको आराधना करनी चाहिए अच्छे कार्य क्षेत्र के लिए। और स्वास्थ्य के लिए आपको गन्ने का रस व आंवले का रस भगवान शिवलिंग को अर्पण करना चाहिए हर शनिवार और हर सोमवार को। निश्चित रूप से स्वास्थ्य के लिहाज से आपके लिए अच्छा रहेगा और अच्छा लाभ आपको देखने को मिलेगा। नमस्कार।